दोस्तों MIS VS PPS के बीच होगा आज का दिन का दूसरा मैच TRINBAGO T10 का। वीडियो में दोनों ही टीम के बारे में डिटेल्स में एनालिसिस करेंगे, समझेंगे इस मैच में क्या हमारे पास कोई डिफरेंशियल पिक है जो हमारे लिए ग्रैंड लीग या फिर स्मॉल लीग में प्ले में आएगा। मैं स्मॉल लीग के एक तो सेफ कुछ कॉम्बिनेशन बताऊंगा, बट उसके साथ मैं चाहूँगा कुछ आप डिफरेंशियल स्मॉल लीग के लिए डिफरेंशियल कैप्टन वाइस कैप्टन रखो या फिर प्लेयर्स रखो। वो कौन से प्लेयर्स होंगे इस वीडियो में डिस्कस करके हम लोग समझते हैं। ध्यान से वीडियो देखना, पसंद आए तो लाइक करना। अगर आप चैनल में न्यू हो, फर्स्ट टाइम हो, बताना चाहूँगा इस चैनल में आपको डोमेस्टिक, एसोसिएट्स एंड वुमेन्स ये तीन सीरीज के कवरेज सबसे ज़्यादा मिलेंगे। जैसे कि ये हो गया दोस्तों डोमेस्टिक मैच, एसोसिएट्स कंट्रीज के मैचेस तंजानिया, रवांडा, नमीबिया वगैरह का सीरीज मैं कवर कर रहा हूँ जो दिन में होता है। और इसके साथ दोस्तों वुमेन्स सीरीज आपको मिलेंगे, जैसे कि कुछ दिन पहले मलेशिया, नेपाल वुमेन वगैरह कवर किया था। तो होप ऐसे ही और भी सीरीजेस आएंगे जो अच्छा जाए हमारे लिए और हम लोग कवर भी करेंगे। ध्यान से दोस्तों वीडियो अंत तक जरूर देखना, पसंद आए तो लाइक करना। एंड अगर आप चैनल में न्यू हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो, फटाफट से चैनल को करो सब्सक्राइब, जुड़ जाओ टेलीग्राम जहां पे आपको फाइनल अपडेट एंड मोटिव मैं प्रोवाइड करूंगा। टेलीग्राम ज्वाइनिंग के लिए डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में लिंक एडेड है, लिंक पे प्रेस करना है और रिडायरेक्ट होना है टेलीग्राम चैनल। आते हैं एनालिसिस पॉइंट में, सौ रन यहाँ पे मुश्किल से बन रहे हैं दोस्तों। बैटिंग के लिए बहुत मुश्किल ग्राउंड है। 16 out of 10 time bat first team ने विन किया, चार बार बैट सेकंड, दो मैच अबंडन रहा है अब तक इस टूर्नामेंट में। MIS से ध्यान देना हो, लास्ट मैच हारा फाइनली और उससे पहले तीन back to back match win किया था इन्होंने। क्रिश्चियन कलीचरन पॉइंट्स दे रहे हैं दोस्तों thirty three, thirty two, thirty eight, दो मैच फ्लॉप, बाकी तीन इनिंग्स में अच्छा खेला और थर्टी प्लस रन बना गया। गिद्रन पोपे को रखना ज़रूरी है, दो प्लेयर ऐड हो चुके हैं। सिफस कूपर अगर बैट फर्स्ट हुआ मुझे स्लाइटली मोर इंपॉर्टेंट लगता है बैट सेकंड में, क्योंकि बैट सेकंड में कई बार बैटिंग ज़्यादा मिलता नहीं है, बट बैट फर्स्ट को प्रॉपर बैट मिलेगा तो bat first is slightly more important than batting second. Shatrughan Rambaran, देखो अ, मैंने इसको बहुत चांस दिया और अपनी टीम में रखा भी है। देखो लॉजिकली देखोगे तो टू डाउन बैटिंग और दो ओवर डाल रहा है, तो फैंटेसी के रिस्पेक्ट में वैल्यू प्रोवाइड करवाना चाहिए। बट तीन का तीन मैच, चार मैच में बंदे ने बॉल किया, चारों मैच में अगर कोई बंदा विकेट लेस चला जाता है तो फैंटेसी वैल्यू तो दूर का बात दोस्तों, कुछ वैल्यू ही नहीं आता है इस बंदे से। तो ये एक प्रॉब्लम है इनके साथ। रंबारन ज़्यादातर मैच में विकेट लेस जा रहे हैं, बट अगर आप पोजीशन देखोगे, इनका जो पोजीशन है वो बहुत ही क्रूशियल पोजीशन है, स्पेशली अगर लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन रहा ओपोनेंट में तो दोस्तों इनका रोल अच्छा खासा रहेगा। आ, तो फिलहाल के लिए मेरे हिसाब से रंबरन रखना ज़रूरी है। चाहो तो आप ड्रॉप रोटेट कर सकते हो, मस्ट पिक प्लेयर नहीं है क्योंकि परफॉर्मेंस उतना भी खास नहीं है, बट पोजीशन इनका बहुत क्रूशियल है। अखिल कूपर, सल्वन डनकन को इग्नोर करना ही है। जस्टिन गंगो को ट्राई करना है तो करो, बट बॉल फर्स्ट ही ट्राई करो क्योंकि ये पीछे के ओवर ज़्यादा बेटर डालते हैं शुरू के ओवर्स के मुकाबले, ठीक है। मतलब जो होता है ना सातवां, आठवां, छठा, ऐसा वाला ओवर डालता है बेसिकली। अंसिल नेट लास्ट मैच में मेरा डिफरेंशियल प्लेयर क्योंकि ओपोनेंट के पास लेफ्ट हैंडेड था। अभी देखते हैं ओपोनेंट के पास कैसा है ऑर्डर इनका। अगर देखोगे इनके एक लेफ्ट है, बाकी सब राइट है, ठीक है, इनके टीम में।
यहाँ पे किशन डिलोन अच्छा बॉल डाल रहा है, स्पेशली मैं मानता हूँ बॉल फर्स्ट हुआ तो डिलोन को रखना जरूरी होगा। बॉल सेकंड में आप ड्रॉप रोटेट करो, मैं मना नहीं करने वाला, बट बॉल फर्स्ट में रखना जरूरी है डिलोन भैया को, ठीक है। Ramesh Brijlal important option, decent option है, इंपॉर्टेंट तो नहीं है, कभी कभार विकेट निकालता है, कभी कभार नहीं निकालता है। अब तक टूर्नामेंट में सिर्फ एक बार विकेट निकाला, तीन बार विकेट नहीं निकाला, तो सेफ तो नहीं होगा। ओपनिंग बॉलिंग गंगू, रंबारन, डिलॉन, डेथ में नेट, गंगू और डिलन करते हुए आपको दिखेंगे। सीरीज से पहले के प्लेयर्स के रिकॉर्ड है, यहाँ पे इनके रिकॉर्ड्स रिव्यू कर सकते हो। कुछ भी प्लेयर ऐड होता है, आना, रिकॉर्ड देखना, समझना और ट्राई करना। देखो रंबारन लास्ट ईयर सात मैच में एक सौ छियासी रन बनाया था ओपन करते हुए। दोस्तों इसने ओपन करते हुए बहुत अच्छा क्रिकेट खेला था, बट करंट सीरीज में ये एज ओपनर इसको मौका मिल नहीं रहा है, बट डिसेंट ऑप्शन है, चाहो तो ट्राई कर सकते हो, not a bad choice. Okay Rambaran भैया हो गया। यहाँ पे किशन डिलॉन बॉल फर्स्ट ज़्यादा सही होगा। पीपीएस से आते हैं, पीपीएस अपना सब मैच हारा है, मतलब पीपीएस वीकर टीम है, इनका ओपोनेंट स्ट्रॉन्गर टीम है, इनके ओपोनेंट से एक्स्ट्रा प्लेयर लेना ज़्यादा जरूरी होगा ऐसे भी, क्योंकि ये टीम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेगा। दोस्तों आते हैं पीपीएस के तरफ, इनसे अगर हम लोग देखेंगे तो अद्रियान शहजाद अली आपके लिए डिसेंट सा चॉइस है, हर मैच में पॉइंट्स प्रोवाइड करा रहा है। इनसे दो लेफ्ट हैंडेड बैटर है, मतलब अंसिल नेट का रोल फिर से एक बार इंपॉर्टेंट हो जाता है इस मैच में, ऑफ स्पिन बॉलिंग कराएगा, ठीक है। अद्रियान शहजाद है, अद्रियान अलेक्जेंडर आपको मिलेंगे। फिर जो एक ही ओवर डाला था ओपन आया था बाईस run. Jaden Kent last match में फ्लॉप था, बट उससे पहले चालीस और बत्तीस का दो नॉक खेला, उससे पहले एक रन बनाया, उससे पहले do not ball bat. Darren Cruikshank अगर देखोगे तो डिसेंट सा चॉइस है, दो ओवर बॉलिंग के साथ, फिर बैटिंग के साथ twenty nine, twenty one, twenty two, performance इनका कंसिस्टेंट है और कैप भी सी बना सकते हो क्योंकि बैट बॉल दोनों से पॉइंट्स प्रोवाइड करा रहा है। Tishan Castro finally last match में बैटिंग से चला, बट ये बॉलिंग नहीं किया और इस रीजन से मैं इसको कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाने वाला हूँ। तीशन कैस्ट्रो को जस्ट एज अ प्लेयर रखना है तो रखो, अदरवाइज ड्रॉप रोटेट करो। ड्रॉप रोटेट मत ही करो, सेफ होगा क्योंकि बॉलिंग करा सकता है किसी भी दिन इन, बट हाँ कैप बीसी बनाना सही नहीं होगा क्योंकि बॉलिंग का कंसिस्टेंसी नहीं है और बैटिंग भी बहुत ही नीचे कर रहा है, two down three down batting हर मैच में ट्वेंटी नाइन थर्टी रन बनाना not possible. Jason Bursar ignore, Ulster Red ignore, Joshua York bowling first अच्छा डिफरेंशियल है। इस इस बंदे को ना टीम ने शुरू से क्यों ओवर कंप्लीट नहीं कराया, मैं थोड़ा सा शौक था। लॉजिकली मुझे प्लेयर सही लगा, आप अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक है, not a bad choice, मेरे हिसाब से ट्राई करना ही सही होगा। प्लेयर मुझे सॉलिड लग रहे हैं ऑन पेपर, हर एक एंगल से मुझे बहुत सॉलिड प्लेयर दिख रहा है, बंदा जोशुआ यॉर्क, क्योंकि देखो बॉलिंग से इसने एक मैच में दो ओवर में उनतीस कंसीड किया, बट अगले मैच में एक ओवर नौ रन एक विकेट, वन पॉइंट थ्री ओवर आठ रन एक विकेट। इस टीम के पास ज़्यादा बॉलिंग अच्छा चल नहीं रहा है। ऑन कंडीशन यॉर्क मेरे हिसाब से बॉल फर्स्ट डिफेंशियल हो सकते हैं, अगर डेथ करता तो और भी सही होता, शायद ये अब डेथ करने लगे। उस्मान मोहम्मद दो ओवर डाला था, बॉल फर्स्ट स्ट्राइकर और बॉल सेकंड ड्रॉप रोटेट, क्योंकि इनके ओपोनेंट स्लाइटली मोर अच्छा टीम है कंपेयर टू this team.
उस्मान मोहम्मद का हो गया। रेयान बंदो कंसिस्टेंटली एक विकेट निकालता है, बॉल फ़र्स्ट ज़्यादा सही होगा, बॉल सेकंड ड्रॉप रोटेट कर सकते हो। मैं रिपीट कर रहा हूँ, बॉल फ़र्स्ट ज़्यादा सही होगा बंदू और बॉल सेकंड ड्रॉप रोटेट कर सकते हो, ठीक है। बॉल फ़र्स्ट रखना जरूरी है बंधु भैया को। रिकी जयपॉल दोस्तों दो पच्चीस जीरो, दो पंद्रह एक, दो उन्नीस एक, दो तेईस एक, डिसेंट चॉइस है, specially ball first must pick है। बॉल फ़र्स्ट कंसिस्टेंटली विकेट निकाला इन्होंने, बॉल सेकंड में भी विकेट ना निकाले, बट बॉल फ़र्स्ट लेना बहुत ज़रूरी होगा क्योंकि इस टीम के पास दो ही कुछ ही कंसिस्टेंट है। एक तो जयपॉल हुआ कंसिस्टेंट प्लेयर, दूसरा कंसिस्टेंट डेरन क्रुशेंक, बाकी कोई कंसिस्टेंट नहीं है। आद्रियन शहजाद अली है कंसिस्टेंट है, बाकी कोई भी कंसिस्टेंट नहीं दिखेगा। जैडन कैन ने चालीस बत्तीस दो नॉक बैक टू बैक अच्छा खेला, बट बाकी हर मैच में ये बंदा फ्लॉप हुआ है। Opening bowling Joshua York, Darren और दोस्तों आर जयपॉल। डेथ में जे यॉर्क, उत्मन और आर बंधु करते हुए दिखेंगे। प्लेयर स्टैट्स में आते हैं दोस्तों, अद्रियान शहजाद अली आठ मैच 106 रन 21 के एवरेज से आ, इस सीरीज से पहले तक। ये प्लेयर करंट सीरीज में अच्छा क्रिकेट खेला, सेफ ऑप्शन रहेगा, विकी में ट्राई कर लेना। टीशन कैस्ट्रो और डैरन कुशक, टीशन कैस्ट्रो एक अच्छा रेपुटेशन से आ रहा है बट कुछ खास किया नहीं है। रिव्यू कर सकते हो चाहो तो इनके प्लेयर्स। जोशा यॉर्क सात मैच दस ओवर पाँच विकेट था। ये प्लेयर बॉलिंग कराना चाहिए कंसिस्टेंटली, बट टीम इनसे बॉलिंग नहीं करा रहा है, प्लेयर अच्छा है। अब चलते हैं हम लोग कहाँ पे ड्रीम इलेवन टीम में। अब तक दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया, फटाफट से वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो और जुड़ जाओ टेलीग्राम, जहाँ पे आपको final update coverage and demo team मिल जाएगा। चलते हैं फटाफट से ड्रीम इलेवन टीम में दोस्तों। दोस्तों ड्रीम इलेवन टीम में हम लोग देखेंगे Adrian Shahzad Ali must pick player है, विकी सेक्शन में सेफ है दोस्तों। इनफैक्ट यहाँ से सीफस के ऊपर बैट फर्स्ट ज़्यादा सही है। क्रिश्चियन कलिचन क्योंकि ओपन कर रहा है मैंने रख लिया, कस्ट्रो को रख लिया, क्रुशेंक मस्ट पिक है, बहुत इंपॉर्टेंट है इसका रोल। पोपे है, रमरन का पोजीशन बहुत अच्छा है बट परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी मस्ट पिक प्लेयर नहीं दिखा। Adrian Alexander part time bowling किया था और ओपन आया था, चलो ले लेते हैं दोस्तों, फिर से एक आधा ओवर तो डाल ही जाएगा और ओपन भी फिर से पक्का आएगा। यहाँ से जयपुर लेना जरूरी जरूरी है दोस्तों। गंगूर चलो रख लिया मैंने। किशोन डिलॉन ट्राई कर सकते हो फिलहाल, चलो रख ही लेते हैं दोस्तों डिलॉन भैया को। अंसिल नेट अच्छा खेला और इस मैच में ओपोनेंट के पास लेफ्ट हैंडेड है तो मैंने रख लिया। आर बंदों को ट्राई कर सकते हो, नॉट अ बैड चॉइस यहाँ पे। और यहाँ से आप ले सकते हो एस रंबरन को, केंट को। फिलहाल आपका मर्जी है किसको लेना, कोई भी यहाँ पे मस्ट पिक प्लेयर नहीं है। मैं बिंदास रोटेट करने बोलूँगा सबको। पोजीशन वाइज रंबरन का सबसे सॉलिड पोजीशन है बट परफॉर्मेंस इसका सबसे घटिया है और केन का परफॉर्मेंस सबसे अच्छा है और सिर्फ बेटर है, ये एक प्रॉब्लम है। बट स्टिल मैंने जनता का चॉइस केन के साथ जा रहा हूँ। फिलहाल मेरा कैप और डेफिनेटली मैं रंबरन ट्राई करने को बोलूँगा। कैप बीसी ऑप्शन में कौन कौन से प्लेयर्स रहेंगे दोस्तों, यहाँ पे कोई भी मस्ट पिक प्लेयर तो आपको नहीं दिखेगा। Any one even cap BC player सबके साथ रोटेट, कैप बीसी भी रोटेट कर सकते हो। फिलहाल मैंने क्रुशेंक क्योंकि बैट बॉल दोनों से कंसिस्टेंटली पॉइंट दे रहा है, वाइस कैप्टन बना देता हूँ और कैप्टन गिद्रन पोप क्योंकि जनता भी जा रहा है और ओपन भी आएगा। फिलहाल ये रहेगा मेरा टीम। इस मैच के रिलेटेड कुछ भी और अपडेट हुआ नेक्स्ट मैच की कवरेज हुए या फिर हुआ डेमो टीम शेयर होगा आपके साथ दोस्तों। टेलीग्राम पे जुड़ना है आपको, टेलीग्राम इसका लिंक मिलेगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो जुड़ जाना टेलीग्राम। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। थैंक यू एस, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। Thank you.